आनन जी भाई के लिए उनकी पत्नी ने कही ऐसी बात कि जजिस से लगा कर जूरी तक सब पेट पकड़ कर हसने लगे जी हाँ दोस्तों सारे गामापा का हर नया हफता धेर सारी कहानियां, धेर सारे किस्से और कई सारी परफॉर्मेंसे को लेकर आता है और आने वाला ये हफता भी ऐसी ही कई सारी यादे बना कर जाएगा, क्योंकि मंच पर महमान बन कर आ चुके थे दो बॉलिवुड म्यूजिक कंपोजर्स जी हाँ, एक है आनन जी भाई, तो दूसरे है डिसको किंग के नाम से फेमस बपिदा जी हाँ, और ये स्पैशल एपिसोड होगा बॉलिवुड के गोल्डन एरा को समर्पित और इसमें हमें कई सारे गानों के पीछे की ऐसी कहानिया ऐसे किस से सुनने को मिलेंगे आनन जी भाई से और उस गाने से जुड़ी कई सारी ऐसी यादे भी खुलने वाली हैं इसे बीच शो में परफॉर्मेंस होती है व्रेज शत्रिय की और उसके बाद हिमेज जी ऐसे ही मजाक मजाक में आनन जी भाई की पतनी से पूछ बैठते हैं कि मैम आपको आनन जी भाई कितने होट लगते हैं इसके जवाब में मैम कहती है कि होट नहीं लगते तो हमारे आज पांच बच्चे नहीं होते और ये जवाब सुनते हैं पूरा मंच ठाहकों से गूंज उठता है और इस तरह से उसके बाद आनन जी भाई अपनी पतनी को I love you बोलते हैं और उम्र के इस पड़ाव में इन दोनों के बीच का इतना गहरा प्यार को देखकर हर कोई बस इन्हें देखता रह जाता है ये सब धमाल हमें देखने को मिलने वाला है सारे गामापा के इस लेटरस्ट अपिसोड में तो दोस्तों क्या आप इसे देखने को साहित है क्या आप चाहते है कि ये एपिसोड बंपर टियार बिलाए आपकी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताए शुक्रिया